Welcome to my YouTube channel zero to pi classes. बच्चों आज हम 9th class के, ठीक बच्चों, हिंदी में जो आपका लेसन टू है बच्चों, मंत्र, जो प्रेमचंद जी द्वारा लिखित है, जो बहुत अच्छी कहानी है, उसके यहाँ पर हम लोग gadyansh adharit prashnon का हल करेंगे बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा, जो परीक्षाओं में आपका बार बार आता रहता है gadyansh से और इसके क्वेश्चन को, जो रेखांकित अंश की जो व्याख्या की बात करता है बच्चों, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या के लिए यहाँ पर, यहाँ पर है बच्चों, देख सकते हैं मंत्र आपका लेसन है, प्रेमचंद जी द्वारा लिखित कहानी का gadyansh यहाँ पर है, ठीक है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ पर है करे कि संसार में ऐसे मनुष्य भी होते हैं जो अपने आमोद प्रमोद के आगे किसी की जान की भी परवाह नहीं करते। शायद उसका उसे अभी विश्वास न आता था। सभ्य संसार इतना निर्मम, इतना कठोर है, इसका ऐसा मर्मभेदी अनुभव अब तक न हुआ था। वह उस पुराने जमानों के जीवों में था जो लगी हुई आग को बुझाने, मुर्दों को कंधा देने, किसी के छप्पर को उठाने और किसी के कलह को शांत करने के लिए सदैव तैयार रहते थे, ठीक है। और देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर रेखांकित अंश की व्याख्या दिया है। यहाँ पर संसार, सभी संसार इतना निर्मम, इतना कठोर, इसका ऐसा मर्मभेदी अनुभव अब तक न हुआ था। वह उन पुराने जमानों के जीवों में था जो लगी हुई आग को बुझाने, मुर्दों को कंधा देने, किसी के छप्पर को उठाने और किसी के कला को शांत करने के लिए सदैव तैयार रहते थे। यह आपका रेखांकित अंश है बच्चों। क्वेश्चन का क्या रहा बच्चों, देखते हैं। पहला कह रहा है रेखांकित gadyansh का संदर्भ सहित व्याख्या करना है बच्चों। फिर यहाँ पर कह रहा है कि रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। बूढ़े भगत को किस प्रकार के मनुष्य का अनुभव न हुआ था बच्चों, ठीक है। तो चलिए इसका हम लोग सोल्यूशन निकालते हैं बच्चों, उत्तर लिखते हैं जो वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट है। और यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों, अ कर है कि gadyansh का संदर्भ लिखना है बच्चों। उत्तर हो जाएगा कि प्रस्तुत gadyansh हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित एवं प्रेमचंद द्वारा लिखित मंत्र कहानी से अवतरित है बच्चों। ऐसे ही याद रखिएगा बच्चों, लिखने का एक तरीका होता है, ठीक है बच्चों, यही तरीका होता है लिखने का, ठीक है बच्चों, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, यही लिखने का तरीका है। बाद देखेंगे बच्चों, रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे जो मैं दिखा चुका हूं बच्चों। करे कि यहाँ पर व्याख्या करें बच्चों रेखांकित की। प्रेमचंद जी बूढ़े भगत की मानसिक अवस्था का चित्रण करते हुए कहते हैं, उसके साथ हो चुके उस अमानवीय व्यवहार पर विश्वास ही न होता था।
कारण वह उन लोगों में से था जो जीवन भर दूसरों की निस्वार्थ सेवा करते रहते थे, अतः सभ्य समाज से उसकी ऐसे ही अपेक्षाएं भी थी। ठीक है, क्योंकि सभ्य लोगों की यही अच्छाई रहती है बच्चों, सीधे लोगों की। सभ्य समाज की ऐसी निर्ममता का अनुभव तो उसे पहली बार हो रहा था। वह तो ऐसे लोगों में से था जो दूसरे के घरों में लगी हुई आग को बुझाते हैं, पास पड़ोस में किसी की मृत्यु हो जाने पर उसे कंधा देते हैं, पड़ोसी के घर का छप्पर उठवाते हैं और दूसरे के झगड़ों को समाप्त कराने के लिए हमेशा तैयार रहते हैं बच्चों। यह अपने देखा बच्चों रेखांकित अंश की व्याख्या। आगे देख सकते हैं बच्चों, स जो कह रहा था कि बूढ़े भगत को किस प्रकार के मनुष्य की आदत नहीं थी, तो बूढ़े भगत को इस प्रकार के मनुष्य का अनुभव न हुआ था जो अपने आमोद प्रमोद अर्थात मनोरंजन के आगे किसी की जान की भी परवाह नहीं करते थे। तो इस तरह से अपने अध्ययन किया बच्चों यहाँ पर मंत्र कहानी का कुछ यहाँ पर अंश भाग। ठीक है, आगे बढ़ेंगे बच्चों, देख सकते हैं अगला जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, ऐसे यहाँ पर अगला gadyansh देख सकते हैं। ठीक है बच्चों, इस तरह से यहाँ पर दिया है भगवान बड़ा कारसाज है। gadyansh से बच्चों देख सकते हैं यहाँ से, उस वक्त मेरी आंखों से आंसू निकल पड़े थे, पर उन्हें तनिक भी दया न आई थी। मैं तो उनके द्वार पर होता तो भी न बात पूछता। और रेखांकित अंश इतना ही दिया है बच्चों। फिर कह रहा है तो न जाओगे, हमने तो सुना था सो कह दिया, अच्छा किया अच्छा किया, कलेजा ठंडा हो गया, आंखें ठंडी हो गई होगी, लड़का भी ठंडा हो गया होगा, तुम जाओ, आज चैन की नींद सोऊंगा। बुढ़िया से कहता है जरा तंबाकू दे, एक चिलम और पीऊंगा। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपका है। अब इसमें क्वेश्चन देख सकते हैं क्या कह रहा है बच्चों, करके उपरोक्त gadyansh का संदर्भ अथवा पाठ और लेखक का नाम लिखना है बच्चों, इस तरह से। दूसरा बात देख सकते हैं बच्चों, कर रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तीसरा कर रहा है स नंबर, कलेजा ठंडा होना, आंखें ठंडी होना, लड़के का ठंडा होना में ठंड होने का विभिन्न अर्थों में हुए प्रयोग को स्पष्ट कीजिए बच्चों। ठीक है, तो चलिए शुरुआत करते हैं बच्चों, इसका सॉल्यूशन निकालते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर इसका हल करते हैं बच्चों। यहाँ पर दिया हुआ आंसर देख सकते हैं पहला वाले का कि प्रस्तुत gadyansh हमारी प्रस्तुत gadyansh हमारी पाठ्यपुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित एवं प्रेमचंद्र, ठीक है बच्चों, प्रेमचंद द्वारा लिखित मंत्र कहानी से अवतरित है बच्चों। इस तरह से आपको gadyansh का यहाँ पर संदर्भ लिखना है। अब रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे बच्चों, देख सकते हैं यहाँ से रेखांकित अंश की व्याख्या में कह रहा है, बूढ़ा भगत उस डॉक्टर के पुत्र को सांप द्वारा डस लिए जाने की प्रतिक्रिया फलस्वरूप कहता है। ठीक है बच्चों, जब डस लेता है उसको सांप डॉक्टर के, तो वह प्रतिक्रिया देता है और क्या कहता है, भगवान बड़ा न्यायी है, वह सभी का काम बनाने वाला है। जब मेरा बेटा मृत्यु से संघर्ष कर रहा था तो इसी डॉक्टर को न मेरे रो पड़ने पर और न ही उसकी स्थिति पर जरा सी भी दया नहीं आई थी। वह रोगी को देखने के स्थान पर खेलने के लिए चला गया था। आज मैं वहाँ होता तो मैं भी उसके लड़के की जीवन रक्षा हेतु कुछ भी न करता। ठीक है, इस तरह से देख सकते हैं। इसके बाद देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर स करा है, कलेजा ठंडा होने का मतलब होता है इच्छा पूरी होने के कारण शांति प्राप्त होना। आंखें ठंडी होने का मतलब किसी को देखने से परम प्रसन्नता या संतोष होना। लड़के का ठंडे होने का मतलब बच्चों लड़के की मृत्यु होना। इस तरह से आपका है। ठीक है बच्चों, तो आप अध्ययन करते हैं बच्चों zero to pi classes के चैनल पर। यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के संग कंसेप्ट बाई कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों। इसलिए आप zero to pi classes के परिवार के संग जुड़िए बच्चों। ठीक है बच्चों, ठीक है बच्चों, इसलिए आप zero to pi classes के परिवार से जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्वेरी हो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। या इससे पहले के वीडियोज के प्लेलिस्ट मिलेंगे बच्चों, वहाँ से आप जाकर बोर्ड परीक्षाओं की या अन्य परीक्षाओं के बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं। ठीक है, जो भी क्वेरी है बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा, या जिस लेसन का वीडियो चाहिए बच्चों कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वह लेसन प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगला देख सकते हैं बच्चों यहाँ पर gadyansh है नौ, यहाँ पर अर्थात दूसरा gadyansh कहा कि जैसे नशे में आदमी की देह अपने काबू में नहीं रहती, पैर कहीं रखता है, पड़ता कहीं है, कहता कुछ है, जुबान से निकलता कुछ है, वही हाल इस समय भगत के मन का था। मन में प्रतिकार था पर कर्म मन के अधीन न था। जिसने कभी तलवार न चलाई वह इरादा करने पर भी तलवार नहीं चला सकता। इसके हाथ कांपते हैं, उठते ही नहीं। ठीक है बच्चों, इस तरह से।
आगे बढ़कर देखेंगे बच्चों, यहाँ पर है कह कि भगत लाठी खटखट करता लपकता चला जाता था, चेतना रोकती थी पर उपचेतना ठेलती थी, सेवक स्वामी पर हावी था बच्चों। ठीक है बच्चों, इस तरह से है। अब आप जो देख रहे हैं बच्चों, यहाँ से है कह रहा है जैसे नशे में आदमी की देह अपने काबू में नहीं रहती, पैर कहीं रखता है, पड़ता कहीं है, कहता कुछ है, जुबान से निकलता कुछ है, वही हाल इस समय भगत का था। मन में प्रतिकार था पर कर्म मन के अधीन न था। यह रेखांकित अंश का कह रहा है कि बच्चों व्याख्या करने के लिए यहाँ पर क्वेश्चन देख सकते हैं। अ कह रहा है कि उपरोक्त gadyansh का संदर्भ लिखिए। ब आपने देख लिया बच्चों रेखांकित अंश की व्याख्या। और स कह रहा कि सेवक कौन था और स्वामी कौन था, सेवक स्वामी पर हावी कैसे हुआ था बच्चों, उसके बारे में बताने के लिए कह रहा है। ठीक है बच्चों, तो चलिए इसका आंसर देखते हैं बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों। देख सकते हैं यहाँ पर इस तरह से है। ठीक है बच्चों, इस तरह से आपका है। ठीक है, यहाँ पर question answer. ठीक, और वाला कर रहा है बच्चों यहाँ पर उत्तर, प्रस्तुत gadyansh हमारे पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड में संकलित Premchand द्वारा लिखित मंत्र कहानी से अवतरित है बच्चों। ठीक है, मंत्र कहानी से क्या है बच्चों, अवतरित है। ब कह रहा है बच्चों, देख सकते हैं कह रहा है रेखांकित अंश की व्याख्या में चौकीदार के द्वारा कैलाश की मरणासन स्थिति की बात सुनकर भगत की स्थिति ऐसी हो गई जैसे वह, ठीक है बच्चों, जैसे वह नशे में हो। जिस प्रकार नशे में डूबे हुए व्यक्ति का अपने शरीर पर कोई नियंत्रण नहीं रह जाता, वह चलना किसी और चाहता है और उसके जो पैर है कहीं और पड़ते हैं बच्चों। वह कहना कुछ और चाहता है किंतु उसकी जीवान से कुछ और ही निकलता है। यही दशा उस समय सांप का विष उतारने में सिद्धहस्त बूढ़े भगत को हो रही थी। उसके मन में डॉक्टर चड्ढा से बदला लेने की भावना प्रबल थी। वह चाहता था कि वह कैलाश का विष उतारने डॉक्टर चड्ढा के घर न जाए, पर दूसरी ओर उसके कर्म पर उसके मन का अधिकार नहीं था बच्चों। ठीक है, आगे बढ़कर देख सकते हैं बच्चों, यहाँ पर प्रस्तुत अंश में सेवक से आशय अवचेतना मन से है और स्वामी से आशय चेतन मन से। सामान्यतः चेतन मन का नियंत्रण अवचेतन मन पर होता है, लेकिन भगत की स्थिति उसके विपरीत थी।
उसका चेतन मन उसे डॉक्टर चड्ढा के यहाँ जाने से रोकता था, लेकिन अवचेतन मन प्रेरित करता था। इसलिए यहाँ कहा गया है सेवक स्वामी पर हावी था बच्चों। ठीक है, इस तरह से आपने यहाँ पर व्याख्या देखा बच्चों। ठीक है, तो आप अध्ययन कर रहे हैं बच्चों zero to pi classes के चैनल पर। यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के संग कंसेप्ट बाई कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों। इसलिए आप zero to pi classes के पर साथ जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्यूरी है बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। या इससे पहले की वीडियोज के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे बच्चे, वहां से आप जाकर बेहतरीन तरीके से बोर्ड परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, नाइन्थ के सभी विषयों के यहाँ पर प्लेलिस्ट मिल जाएंगे बच्चों, वीडियोज मिल जाएंगे, वहाँ से आप जाकर परीक्षाओं की तैयारी कर सकते हैं बच्चों। या आप किस लेसन का वीडियो चाहते हैं बच्चों, उस लेसन को आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, वह वीडियो प्रोवाइड करा दिया जाएगा। अगला gadyansh देखेंगे बच्चों यहाँ से, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बच्चों, देख सकते हैं यहाँ पर है। आज उस दिन की बात याद करके मुझे कितनी ग्लानि हो रही है, उसे प्रकट नहीं कर सकता। मैं उसे खोज निकालूंगा और पैरों पर गिरकर अपना क्षमा अपराध क्षमा कराऊंगा। वह कुछ लेगा नहीं, यह जानता हूँ। उसका जन्म यश की वर्षा करने के लिए ही हुआ है। उसकी सज्जनता ने मुझे ऐसा आदर्श दिखा दिया है जो अब से जीवन पर्यंत मेरे सामने रहेगा बच्चों। ठीक है, इस तरह से देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन करा है, उपरोक्त gadyansh का संदर्भ अथवा पाठ और लेखक का नाम लिखिए। ब करा है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। स करा है, डॉक्टर चड्ढा को कौन सी बात याद करके ग्लानि हो रही है बच्चों। यहाँ से देख सकते हैं बच्चों, यहाँ से दिया है, वह कुछ लेगा नहीं यह जानता हूँ, उसका जन्म यश की वर्षा करने के लिए ही हुआ है। उसकी सज्जनता ने मुझे ऐसा आदर्श दिखा दिया है जो अब से जीवन पर्यंत मेरे सामने रहेंगे बच्चों। और यही रेखांकित अंश है बच्चों, ध्यान दीजिएगा, इसी की आपको व्याख्या करना है बच्चों, जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो चलिए शुरुआत करते हैं बच्चों, देख सकते हैं यहाँ पर इसका आंसर दे सकते हैं बच्चों। उत्तर अ का शुरुआत करते हैं कि प्रस्तुत gadyansh हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी के गद्य खंड से संकलित एवं Premchand द्वारा लिखित मंत्र कहानी से अवतरित है बच्चों। किस कहानी से अवतरित है बच्चों? जो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो बहुत फेमस कहानी, बहुत अच्छी कहानी है बच्चों, Premchand की मंत्र, उस कहानी से यह अंश अवतरित किए गए हैं बच्चों। ठीक है, आगे बढ़कर देखेंगे बच्चों, रेखांकित अंश की व्याख्या करेंगे। देख सकते बच्चों यहाँ पर है डॉक्टर चड्ढा अपनी पत्नी नारायणी से कह रहे हैं कि यद्यपि मैं जानता हूँ कि वह बूढ़ा आदमी कुछ नहीं लेगा, तथापि मैं उसके प्रति किए गए अपने अपराध को क्षमा कराने के लिए उसे अवश्य यहाँ पर खोजूंगा। वह अवश्य ही मेरे अपराध को क्षमा कर देगा, क्योंकि इस संसार में कुछ लोग दूसरों की भलाई के लिए ही जन्म लेते हैं, अपने लिए नहीं। वह बूढ़ा उन्हीं लोगों में से एक है। लगता है कि भगवान ने उसको यश की वर्षा करने के लिए ही भेजा है। अपनी निस्वार्थ सेवा भावना से उसने मुझे सज्जनता और निस्वार्थ सेवा का ऐसा आदर्श दिखा दिया है जिसे मैं जीवन के अंतिम क्षण तक याद रखूंगा बच्चों। इस तरह से यहाँ पर हमने यहाँ पर हल किया बच्चों रेखांकित अंश की व्याख्या। अब हम लोग हल करते हैं बच्चों यहाँ पर स नंबर कि डॉक्टर चड्ढा उससे माफी उसको कौन सी बात याद करके गलानी हो रही थी बच्चों, उसके बारे में। यहाँ पर देख सकते हैं बच्चों इस तरह से आपका है, ये देख सकते हैं यहाँ पर है डॉक्टर चड्ढा को उस घटना का स्मरण हो जाता है जो शुरुआत में आप कहानी में पढ़े होंगे बच्चों, जो बूढ़ा अपने बच्चे को लेकर जाता है इसके डॉक्टर डिस्पेंसरी के बगल में। जब वह बूढ़ा अपने इकलौते पुत्र को मृत प्राय अवस्था में उसके पास लेकर आया था और वह उसे देखे बिना गोल्फ खेलने के लिए चले गए थे, आज बूढ़े के द्वारा अपने ऊपर किए गए उपकार के कारण उन्हें अपने उस दिन के व्यवहार पर अपार दुख हो रहा है बच्चों। इस तरह से आप समझ सकते हैं बच्चों, इस तरह से यहाँ पर, ठीक बच्चों। तो इस तरह से आप अध्ययन करते थे बच्चों zero to pi classes के चैनल पर। तो आप अध्ययन करते थे बच्चों zero to pi classes के चैनल पर, ठीक है बच्चों। यहाँ पर नौ दस ग्यारह बारह के सभी विषयों की तैयारी फुल डिटेल के संग कंसेप्ट बाय कंसेप्ट कराई जा रही है बच्चों। इसलिए आप zero to pi classes के परिवार के साथ जुड़िए बच्चों। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जो भी क्वेरी हो बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, या इससे पहले के वीडियोज के प्लेलिस्ट मिल जाएंगे बच्चों, वहां से आप जाकर बोर्ड परीक्षाओं की बेहतरीन तरीके से तैयारी कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। और जो भी क्यूरी है बच्चों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, ठीक है बच्चों, इस तरह से, ठीक है बच्चों, इस तरह से यहाँ पर हमने अध्ययन किया यहाँ पर, ठीक है बच्चों, यहाँ पर gadyansh adharit prashnonं को, जो दीर्घ उत्तरीय प्रश्न थे बच्चों, ठीक है बच्चों। तो thanks for watching my video. जय हिंद।